हिमाचल प्रदेश इस वक्त शीत लहर की चपेट में है पहाडों पर हो रही बरबारी के चलते उपरीक शेत्रों में थंड़क बढ़ गई है ताजा बरबारी के चलते नारकंडा में राष्ट्री उच मार्ग पांच अवरुत हो गया है सबी वाहन अव वेकल्पिक मार्ग बाया बसंत पुल सुन्नी होकर शिमला रहे हैं नारकंडा में सड़क पर बरब की पांच इंच से जाधा परद चम गई है इस वक्त भी बरबारी जारी है SDM कुमार सेन गुंचीत सिंग चीमा ने बताया कि बाया नारकंडा बाहनों की आवाजाही पर बरबारी के कारण रोक लगा दी गई है शिमला जाने वाले बहनों को सैंज बाया बसंतपुर भीजा जा रहा है उन्होंने लोगों से अपील की है कि नारकंडा सहित अन्य उंचाई वाले क्षित्रों में नीजी बाहन ले जाने का रिस्क ना ले जब तक प्रसाशन द्वारा रोड खुलनी की सुषना नहीं दी जाती है बरबारी के चलते नारकंडा के अलावा खड़ा पत्थर चपाल के खिडगी बागी खदरला मंडोल सुग्री मार्ग भी यातायात के लिए बंद हो गया है बीती आदों से नाता सहिशना सीखा हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा गिरने लगती जब तो उनसे संबलना सीखा उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा गर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है भूशन जूलर्स अनमोल रिष्टों के लिए आपके स्वास्थिक प्रहरी श्रीबालाजी हॉस्पिटल कांगरा हिमाचल आपके स्वास्थिक प्रहर प्रेफप्टों के लिए खेच्टों के लिएेगाचल